जय हिंद एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके फेवरेट TOPTAK चैनल पे और आशा है कि आप सब एकदम अच्छे होंगे और बिल्कुल स्वस्थ होंगे और अपने परिवार वालों का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे, साथ साथ अपना भी, क्योंकि आपका ख्याल रखना ज़्यादा ज़रूरी है खुद को, क्योंकि डियर पढ़ाई करते समय ना बहुत ज़्यादा चीज़ों की ऐसी मोटिवेशंस की आ, आपको स्वस्थ रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। आपको माइंड को हेल्दी रखना है तभी आप उसमें चीज़ें जो है वो इकट्ठा कर पाओगे। आज की क्लास को शुरू करते हैं डियर, और आज की क्लास में हम करने वाले, सबसे पहले तो देखो क्लास को शुरू करने से पहले भी अपने अंदर से अपने मन को इतना मजबूत बनाओ कि जो आप ये बहाने लगाते हो ना, ना पढ़ने के, ना मेहनत करने के, उन पर आपका मन, आपकी जिद जो है वो हावी हो जाए, ठीक है। अब आपकी क्लास, आज की क्लास को शुरू करते हैं और आज की क्लास में हम करने वाले हैं bharat ke rashtrapati के बारे में, भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में। दो छोटी छोटी सी क्लास होगी क्योंकि एक क्लास में फिर आपके लिए आपको लगता है कि ओ इतना लंबा हो गया ये तो, तो हम विस्तार से चर्चा करेंगे डियर भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, उनसे जुड़े हुए हर एक क्वेश्चन के बारे में, क्या क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है जो यहाँ से सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखो आप सबको पता है कि हमारे भारत में संविधान में हर एक चीज के बारे में, वो छोटी हो या बड़ी हो, हर एक चीज के बारे में लिखा हुआ है। तो कार्यपालिका कि हमारा देश किस तरह से चलेगा, ठीक है, उसको चलाने वाले लोग कहाँ बैठेंगे, तो उसी के लिए प्रावधान लाया गया भाग पांच में कि भाई हमारे देश में ना एक संसद होगी जिसके तीन मुख्य रूप होंगे। उस संसद में एक ऐसे सदस्य, एक खेमा ऐसा होगा जो भारत की जनता के द्वारा चुनकर आया गया होगा, एक खेमा आपका ऐसा होगा जो कभी आपका क्या नहीं हो सकता, भंग नहीं होगा, और एक होंगे भारत के सुप्रीम लीडर, एक तरह से कहो भारत के राष्ट्रपति, वो भी आपका उसी का हिस्सा होते हैं जो जनता के द्वारा चुने आते हैं। संसद में देखो आपका लिखा हुआ भी है संसद, जो कि आपका लिखा हुआ है कि भाई भारत में ना एक संसद होगी, पार्लियामेंट होगी, जिसका वर्णन अनुच्छेद 79 में यानी कि आर्टिकल 79 में है। उस संसद के तीन भाग होंगे एक तरह से कि एक तो राज्यसभा होगी, ठीक है, आर्टिकल 80 में इसका प्रावधान है, हम कर चुके हैं, और एक आपकी lok sabha होगी जिसमें जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि जो है वो जाकर बैठेंगे और देश को चलाएंगे, ओके, आर्टिकल 81 में। और एक होंगे जी राष्ट्रपति जो इस कार्यपालिका के सबसे बड़े एक तरह से सुप्रीम लीडर होंगे कि यहाँ पे आपके देश को चलाने के सारे प्रावधान होंगे, कानून लाए जाएंगे, उनमें बदलाव किए जाएंगे, संशोधन किए जाएंगे, लेकिन लास्ट में वो पास तब होंगे जब राष्ट्रपति जी के क्या हो जाएंगे, सिग्नेचर हो जाएंगे, ठीक है। तो ऑफिशियल एक एग्जीक्यूटिव हो गए हमारी कार्यपालिका के। देखो अब उसके बाद भाग पांच जो कि संघ से रिलेटेड है, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक, लेकिन हम राष्ट्रपति के बारे में कर रहे हैं तो राष्ट्रपति के चुनाव के लिए बावन से लेकर इकसठ तक आपके सारे के सारे प्रावधान हैं। राष्ट्रपति कैसे होंगे, कैसे चुने जाएंगे, उनकी योग्यता कैसी होगी, कैसे हटाए जाएंगे, उनकी शक्तियां कैसी होगी, हर एक चीज डियर। उसके बाद आपके उपराष्ट्रपति के आ जाते हैं, लेकिन आज हम राष्ट्रपति कर रहे हैं तो राष्ट्रपति के बारे में देखो अनुच्छेद बावन पे ये आपके शुरू हो जाते हैं, ठीक है। ओके, सबसे पहले डियर मैं यहाँ पे आपके बता के चलूं कि आज के टाइम पर, अगर आप इसको बाद में देख रहे होंगे तो उसके लिए सॉरी, बट अभी तो रहेंगी वो पांच साल। देखो आज के टाइम पर हमारी जो राष्ट्रपति है वो है द्रौपदी मुर्मू। वो हमारे भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति है, ध्यान देना, और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। अब रामनाथ कोविंद नहीं है। अच्छा, यहां से आज का शुरू में ही पूछ लेती हूँ एक क्वेश्चन कि वो किनको हराकर राष्ट्रपति बनी है, दैट मीन्स उनके प्रतिद्वंदी कौन थे। क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना। आगे चलते हैं फटाफट से। अब भारत के राष्ट्रपति के बारे में सबसे पहले ये देख लो डियर कि उनकी योग्यता एक तरह से क्या-क्या होंगी, क्या-क्या उनको हम बोल सकते हैं। तो भारत का प्रथम राष्ट्रपति, आप पासपोर्ट वगैरह ले लो, दैट मीन्स जब हम एक देश से या दूसरे देश में जाने के लिए पासपोर्ट वगैरह, यहाँ से भी हम फ्लाइट वगैरह में एक, एक राज्य से दूसरे राज्य में भी जाते हैं, तो उस पर आपके राष्ट्रपति के बारे में आपका क्या होता है, लिखा होता है कि मतलब दैट मीन्स कि वो हमारी गारंटी लेते हैं, ठीक है, कि भाई ये फलाना आदमी जो है ना ये सही है, इसकी गारंटी मैं ले रहा हूँ। भारत के प्रथम नागरिक होते हैं। राष्ट्रपति देश का संवैधानिक प्रधान होता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है। राष्ट्रपति केवल नाम मात्र की कार्यपालिका प्रमुख होता है। वो आपको पता है डियर कि नाम मात्र, ये वैसे थोड़ा गलत सा लिख दिया। देखो हमारे देश में सबसे बड़ा प्रधान कौन होता है जो आपका देश को एक तरह से चलाता है? प्रधानमंत्री। हमारे वहां पर उनको ज्यादा क्या है, योग्यताएं मिली हुई है। तो ये नाम मात्र का इसलिए लिखा हुआ है डियर, कार्यपालिका यानी कि जब हम कोई देश में बदलाव करने जा रहे हैं, देश में कोई कानून लाए जा रहे हैं, तो क्या होता है, कानून लाया जाता है sansad में, कानून बनाया जाता है sansad में, सब कुछ हो जाता है, दोनों सदनों से पास हो जाता है, तो लेकिन लास्ट में बस उस पर हस्ताक्षर जो होते हैं वो राष्ट्रपति को करने होते हैं, और बहुत बार मोस्टली 99% राष्ट्रपति को उस पर हस्ताक्षर जो है वो करने ही होते हैं। भारत के प्रधानमंत्री, जैसे कि अभी बताया, जो वास्तविक रियल जो एग्जीक्यूटिव होता है वो हमारे देश में प्रधानमंत्री है, और ये अलग अलग देशों में अलग अलग प्रावधान होते हैं। जैसे अमेरिका में राष्ट्रपति है सुप्रीम लीडर, वहां पे प्रधानमंत्री नहीं होता। उसके बाद यार अनुच्छेद बावन देखो, बावन से लेकर इकसठ तक, मतलब लगने से लेकर हटने तक उसके बीच में उसकी शक्तियां, उसकी योग्यता सब कुछ आ जाएगा। सबसे पहले बावन से शुरू करते हैं कि बावन में लिखा हुआ है, बाकी कुछ नहीं लिखा हुआ है कि भारत को एक राष्ट्रपति मिलना चाहिए। दैट मीन्स भारत का एक राष्ट्रपति होगा। जैसे 79 में ये लिखा है कि भारत में एक संसद होगी, ठीक है, जिसके तीन भाग होंगे। अनुच्छेद तिरपन में आ जाओ। अनुच्छेद तिरपन में डियर आपके क्या है, संघ की कार्यपालिका शक्ति है कि भाई जो संघ है ना उसकी कार्यपालिका शक्तियां दो लोगों में है। एक तो आपका ऑफिशियली एग्जीक्यूटिव, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई भी कानून बनता है, कोई संशोधन होता है तो वो आपका संसद में, कानून संसद में बनता है, संसद उसको लेकर आती है, वो राज्यसभा या lok sabha जहां भी पेश करे, बस उसके बाद उसमें हस्ताक्षर जो होते हैं वो राष्ट्रपति के होते हैं। तो एक तरह से ऑफिशियली उनके बाद ही वो एक क्या होता है, देश में लागू होता है, कानून पास होता है एक तरह से, ऑफिशियली एग्जीक्यूटिव। और रियल एग्जीक्यूटिव जो उसको लेकर आ रहा है, जो उसमें अमेंडमेंट कर रहा है, दैट मीन्स हमारे प्रधानमंत्री साहब, ठीक है, ये होते हैं हमारे पीएम। तो हमारे देश का रियल जो एग्जीक्यूटिव होता है, वास्तविक कार्यकारी अधिकारी, एक तरह से कार्यपालिका अध्यक्ष, वो प्रधानमंत्री होता है और ऑफिशियली आपके राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है, बस महज एक औपचारिकता औपचारिकता के लिए। अनुच्छेद चौवन में उसके बाद देखो राष्ट्रपति होगा, उसके बाद वो कार्यपालिका का एक ऑफिशियली एग्जीक्यूटिव होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया। अब होगा तो, लेकिन होगा कैसे, उसको लाएंगे कैसे, चुनाव करवाने पड़ेंगे, चुनाव होंगे कैसे, तो यहां पर डियर उसी का प्रावधान है। उसके देखो मैंने जैसे हमेशा बताती हूँ कि संविधान को इतनी खूबसूरती से बनाया हुआ है ना कि एक एक चीज स्टेप बाय स्टेप होती है, ठीक है। अनुच्छेद चौवन में यानी कि 54 में इसके निर्वाचन की क्या है, राष्ट्रपति के निर्वाचन का सारा प्रावधान है। सबसे पहले तो कंडक्ट कौन कराता है, तो आप कहोगे इलेक्शन कमीशन कराता है। कौन करता है, तो वो करते हैं डियर इलेक्टोरल कॉलेज, यानी कि आपके निर्वाचन मंडल। उसमें क्या-क्या शामिल होते हैं, तो आप कहोगे कि राष्ट्रपति के चुनाव में शामिल होती है एक तो संसद, यानी कि आपकी lok sabha और आपकी राज्यसभा, ठीक है, उसके सारे के सारे सदस्य। उसके बाद विधानमंडल। अब जैसे देखो यूनियन के लिए, केंद्र सरकार के लिए संसद है भाई, उनके सारे lok sabha राज्यसभा सारे बैठते हैं वहां पे मेंबर्स। उसी तरह राज्य यानी कि जिसका प्रमुख सीएम होता है, उनके भी तो मंत्री परिषद होते हैं, उनके बैठते हैं आपके विधानसभा और विधान परिषद में। विधान परिषद आपकी हर राज्य में नहीं होती है, तो विधानसभा यानी कि जिनके राज्यों में सदस्यों को चुनकर हम ही भेजते हैं, तो विधानसभा में बैठते हैं वो लोग, वो भाग लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। तो ये चीज अपने आप में डियर एक क्वेश्चन बन गया यहाँ पे। lok sabha के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों यानी कि दिल्ली, पौंडीचेरी वगैरह, इन विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य हिस्सा लेते हैं, वो अपनी वोटिंग करते हैं, जो मेजोरिटी में होता है वो आदमी जीत जाता है। अभी हम आगे देखेंगे कि कैसे वोटिंग होती है।
एक चीज यहाँ पर डियर आपकी थोड़ी सी कॉन्सेप्ट जानने के लिए जान लो, राष्ट्रपति राज्यसभा और lok sabha, lok sabha में खैर अब नहीं करता है क्योंकि उसको हटा दिया गया है। दो सदस्यों को lok sabha में मनोनीत करता था, बारह को आपका राज्यसभा में, दो lok sabha वाले हट गए, उनकी बात नहीं करते। राष्ट्रपति अपने द्वारा बारह सदस्यों को lok sabha में मनोनीत, राज्यसभा में मनोनीत करते हैं। क्या वो हिस्सा लेते हैं? तो आप कहोगे नहीं, वो बारह सदस्य राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। अब देखो आर्टिकल 55 में इसकी रीति कि भाई चुनाव तो होगा, हम लेकर आएंगे राष्ट्रपति को, चुनाव करवाना पड़ेगा, लेकिन उस चुनाव की रीति कैसी होगी, कैसे होगा वो चुनाव, कैसे चुनेंगे हम। तो सबसे पहले तो डियर, जैसे आप ईवीएम वगैरह से बहुत अच्छे से वाकिफ होंगे, जब भी चुनाव आते हैं उस बेचारे के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर होता है, उसको आ, एक तरह से कहो उसका खुद को साबित करने का, जैसे सीता माता के ऊपर था, ओके, अग्नि परीक्षा देनी पड़ती है कि हाँ मैं शुद्ध हूँ, ओके। तो ईवीएम से नहीं होता है, बस सबसे पहले तो ये जान लो। यहाँ पर सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम होता है, अभी समझाती हूँ। आप ना एग्जाम सीजीएल का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल मैं मानती हूँ, या फिर कोई भी एग्जाम आप सेंटर का, आप उसमें क्या एग्जाम फिल करते हो, फिर वहां पे आपसे पूछा जाता है कि आपका एग्जाम कहाँ कहाँ पर होगा। तीन स्टेट दिए गए हैं, स्टेट नंबर वन, टू और थ्री, ठीक है। आ, मान लो दिल्ली, देहरादून, भाई जो मेरे आ, <laughs> उसमें है, ठीक है, आसपास में देहरादून, और ये मान लो आप अजमेर मान लो, ठीक है, अजमेर। आपसे पूछा जाता है कि अपनी प्रेफरेंस दीजिए कि आप कहां चाहते हैं कि कहां आपका एग्जाम पेपर पड़े, ठीक है, एग्जाम सेंटर पड़े। तो आप पहली प्रेफरेंस किसको देते हो, ठीक है, आप पहली प्रेफरेंस देते हो किसको, दिल्ली को। दूसरे नंबर की प्रेफरेंस देते हो आप मान लो देहरादून को, तीसरे नंबर की प्रेफरेंस देते हो आप मान लो अजमेर को। ऐसे ही बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो आपको दिल्ली को पहले नंबर पे रखना चाहते हैं, ठीक है, देहरादून को दूसरे पे या फिर तीसरे पे, व्हाटएवर, हमें पहले नंबर से मान लो। अब जो यह दिल्ली, देहरादून और अजमेर है ना, यही डियर आपके राष्ट्रपति पद के लिए मनोनीत सदस्य है, यानी कि राष्ट्रपति चुनाव में जो लड़ने जा रहे हैं। मान लो ये मुर्मू साहब है, ठीक है, ये आपके, ये क्वेश्चन तो आपको बताना, मैं नहीं बताऊंगी, ठीक है। मान लो ये दूसरे सदस्य है, ठीक है, सेकंड कैंडिडेट है, और ये थर्ड कैंडिडेट कोई भी मान सकते हो। तो जब वहां पर lok sabha, राज्यसभा और विधानसभा के सारे सदस्य जाएंगे, उनमें से वो कहेंगे कि हमारी पहली प्रेफरेंस हम चाहते हैं कि द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बने, तो यहाँ पे नंबर वन लिख देंगे जिनको भी इनको चाहिए। उसके बाद अगर तीनों को देनी है भाई वोट, हम चाहते हैं कि दूसरे नंबर पर अगर द्रौपदी मुर्मू नहीं बनती है तो हम चाहते हैं कि ये सेकंड कैंडिडेट बने देहरादून वाला, उसको सेकंड प्रेफरेंस में डाल देंगे, तीसरे प्रेफरेंस में अजमेर में डाल देंगे। उसके बाद ये जब सबने वोटिंग कर ली, जिसके पास फर्स्ट प्रेफरेंस में सबसे ज्यादा वोटिंग होगी वो आपकी राष्ट्रपति बन जाएंगे। I hope dear मैं समझाने में सक्षम रही होंगी। आगे चलते हैं भाई। उसके बाद अनुच्छेद छप्पन में क्या बात आती है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल। अब हमें राष्ट्रपति मिल गया, अब ये कितने टाइम तक चलाना है हमें, क्योंकि डियर अगर एक सरकार बहुत टाइम तक, जैसे एक सरकार बहुत टाइम तक चलती है ना, लोग ऊब जाते हैं, लोग चाहते हैं कि अब कुछ नया चाहिए, कोई नया चेहरा चाहिए देश को, और एक नया चेहरा और नई सोच दोनों ही एक साथ आती है। ओके, अनुच्छेद छप्पन में लिखा हुआ है राष्ट्र राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना भाई, राष्ट्र राष्ट्रपति अपने पद की तिथि से पांच वर्ष की अवधि तक क्या कर सकते हैं, धारण करता है। हालांकि उसके बीच में वो त्याग पत्र दे सकता है उपराष्ट्रपति को, ऐसी कोई जोर जबरदस्ती नहीं होती है। अनुच्छेद सत्तावन में क्या लिखा हुआ है, पुनः निर्वाचन के लिए पात्रता के भाई दोबारा हम इलेक्शन कराए या कैसे कराए। ओके, अनुच्छेद आ, अच्छा, पुनः निर्वाचन के लिए पात्रता वो अपनी एलिजिबिलिटी डाल सकता है। मान लो एक साल पांच साल रह गई है द्रौपदी मुर्मू, अब अगले साल के लिए भी, मतलब अगले टेनोर के लिए भी वो अपनी कैंडिडेचर को डाल सकते हैं कि भाई मैं दोबारा भी बनना चाहती हूँ, जैसे दोबारा पीएम साहब भी तो बन गए। ओके, तो एक बार राष्ट्रपति बनने के बाद भी दोबारा राष्ट्रपति का पर्चा जो है वो भरा जा सकता है। एकमात्र राष्ट्रपति जो दो बार राष्ट्रपति बने हैं वो है आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति पद के लिए योग्यता है कि भाई अगर तुम्हारे पास ये ये योग्यता है, जैसे तुम ग्रेजुएशन हो चुके हो, फिफ्टी परसेंट प्लस मार्क्स है, तो तुम ये फॉर्म भर दोगे ना तो निकलो। उसी तरह से ये राष्ट्रपति के लिए अब पहला मेंबर है हमारे देश का, ठीक है, फर्स्ट नागरिक, उनके लिए तो अलग से होने चाहिए ना। सबसे पहले वो भारत के नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु उनकी हो चुकी हो, lok sabha के सदस्य बनने के योग्य हो और किसी भी वो लाभ के पद पर कार्यरत ना हो, ठीक है। उसके बाद डियर आपका क्या है, अनुच्छेद 59 में आ जाते हैं कि राष्ट्रपति पद के लिए क्या-क्या शर्तें होंगी कि आप पर्चा भरने जा रहे हो उससे पहले ये ये शर्तें हैं जो आपको पूरी करनी होगी। बहुत बेसिक सी है डियर कि सबसे पहले तो उनको अपनी जमानत राशि क्या करवानी पड़ेगी, वहां पर रखनी पड़ेगी। पंद्रह हजार रुपए की हो गई है, पहले कम थी और पहले इतनी कम थी कि हर कोई पर्चा भर देता था, बस ऐवे ही मान लेते थे राष्ट्रपति के चुनाव को। फिर इसको ज्यादा किया गया कि अगर आपने one by six voting vote से कम लेकर आए ना, सारे सदस्यों के वन बाई सिक्स से भी आपके कम आए, तो आपकी ये जमानत राशि जो है हम जब्त कर लेंगे, नहीं देंगे। ओके, हालांकि ये पंद्रह हजार भी क्या ही होते हैं, पागल न हो, मतलब मेंटली वो फिट हो, देश को ऐसा राष्ट्रपति चाहिए जो मेंटली फिट हो, फिजिकली भी फिट हो, ऑब्वियसली दिवालिया ना हो। ओके, <coughs> दिवालिया ना हो माल्या की तरह। अनुच्छेद साठ में राष्ट्रपति द्वारा शपथ जो है वो दिलाई जाती है, किसको कि, किसके द्वारा? राष्ट्रपति को जो शपथ दिलाते हैं वो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। यू यू ललित है इसी टाइम, इस टाइम पे हमारे मुख्य न्यायाधीश। ये बात अपने आप में क्वेश्चन बन जाती है और ये सारे ही क्वेश्चन है एक्चुअली डियर, ध्यान रखना ये बात आप।
ओके, ठीक है। उनकी अनुपस्थिति में सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश भी उनको शपथ दिला सकते हैं और अनुच्छेद इकसठ में लिखी हुई है डियर उनके बारे में कि उनको हटाने के लिए, देखो अभी तो हम इनको यहाँ पे लेकर आ रहे थे, अब उनके हटाने की बात हो गई। तो संविधान में हर एक चीज लिखी हुई है आपकी कि अनुच्छेद इकसठ के द्वारा अगर वो करप्ट होते हैं या फिर उन्होंने कुछ मिसकंडक्ट किया है जो देश की भलाई में नहीं है, तो संसद जो है उन पर महाभियोग चला सकती है। मैं मानती हूँ कि संसद के पास ना सबसे ज्यादा शक्तियां हैं प्रधानमंत्री से भी ज्यादा। जब राष्ट्रपति किसी विदेशी राष्ट्र के प्रभाव में आ जाए, ये आपकी वही वाली चीज है डियर, जो अगर उसने कुछ मिसकंडक्ट किया हो, कुछ ऐसी चीजें की हो जो हमारे राष्ट्र के हित में ना हो, तो उनपे जो है महाभियोग लाया जा सकता है। बहुत ही सिंपल सा क्या है ये प्रक्रिया होती है। इसमें क्या होता है, महाभियोग में ये होता है कि संसद के ये किसी भी सदन में, आप राज्यसभा में लाओ या lok sabha में लाओ, कहीं पर भी ला सकते हो। बस आपको करना ये होता है कि महाभियोग लाने से पहले सबसे पहले तो कम से कम 25% उस संसद, उस राज्यसभा या lok sabha जो भी आप उससे लेकर आओगे, जिस भी हाउस से आप लेकर आओगे, कम से कम 25% लोगों ने अपने सिग्नेचर कर रखे हो कि हाँ हाँ भाई हम फलाने आदमी को हटाना चाहते हैं। दूसरा, चौदह दिन का नोटिस देना पड़ेगा आपको राष्ट्रपति को कि हाँ जी हम आपके लिए ऐसे ऐसा करने जा रहे हैं, आपको हटाने जा रहे हैं, तो प्लीज आप अपनी स्वीकृति दे दो। उसके बाद क्या होता है डियर, फिर वो उसमें आपका लाया जाता है, या lok sabha या राज्यसभा जिस भी हाउस में आपका लाया जाएगा, वहां पर कम से कम टू थर्ड सदस्य के प्रस्ताव के बहुमत में हो, ठीक है, बहुमत होना जरूरी है। और दूसरे सदन में भी डियर आपका एक सदन से फिर दूसरे सदन में जाएगा, वहां पे भी पास होना जरूरी है टू थर्ड ऑफ वोटिंग से, ठीक है, एक बहुमत से एक तरह से कह लो तो। तो उसके बाद अगर दोनों उसमें ये पास हो जाता है देन वहां पर फिर सिग्नेचर की जरूरत नहीं होती, राष्ट्रपति क्यों सिग्नेचर करेगा भाई, तो वहां पर डियर उनको क्या कर सकते हैं, हटाया जा सकता है। तो इनकी कुछ शक्तियां देख लो फटाफट से, ये भी आपसे पूछी जाती है। नियुक्ति से संबंधित देखो, प्रधानमंत्री की नियुक्ति ये करेंगे, प्रधानमंत्री की सलाह पर, सलाह पर मंत्री परिषद होना चाहिए, ठीक है, उनकी नियुक्ति ये करेंगे। और ये आपका आर्टिकल 74 में है वही सारा का सारा प्रावधान। सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति ये करेंगे, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा की नियुक्ति ये करेंगे, और राज्यपाल साहब की नियुक्ति ये करेंगे। विधायी शक्ति या फिर इनकी कानूनी कानूनी शक्तियां, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर, हाँ, सिग्नेचर के बिना, हस्ताक्षर के बिना कोई भी विधेयक कानून नहीं बन सकता। राष्ट्रपति को दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार है, lok sabha को भंग करने से संबंधी अधिकार है। संसद में निम्न विधेयक को पेश करने से पहले राष्ट्रपति की सहमति जो है उसकी डियर आवश्यक होती है। धन विधेयक को भी आप अगर लेकर आओगे तो उसके लिए भी आपकी राष्ट्रपति की सहमति जो होती है वो जरूरी होती है। अगला यही लिखा हुआ है, नए राज्यों के निर्माण, वर्तमान राज्यों के क्षेत्र सीमाओं या फिर उनसे जुड़े नामों में आपको कुछ परिवर्तन करने हैं, उनका एरिया बढ़ाना है, एरिया घटाना है, उसके लिए भी आपको राष्ट्रपति की सलाह पर ही काम करना है। संचित निधि में व्यय करने वाले, संचित निधि होती है डियर, जो हम आ, हम और जब आपकी जॉब लग जाएगी, आप सेंटर गवर्नमेंट के एम्प्लॉय बन जाओगे या राज्य उसके भी, आप जो टैक्स देते हो ना, आपका जो टैक्स जाएगा अदर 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 सोर्सेज से, ये नहीं सिर्फ इसी से, आपके टैक्स का पैसा जिस निधि में होता है वो संचित निधि कहलाती है। अब उसको कैसे खर्च करना है, उसको कैसे यूज में लाना है, ये भी राष्ट्रपति की सलाह के द्वारा ही किया जाता है, उनकी अनुमति से ही किया जाता है। तो ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे। संसद के सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार, अब देखो पहले lok sabha में दो एंग्लो इंडियन मनोनीत किए जाते हैं, लेकिन संविधान संशोधन 104 के अंतर्गत डियर इनको क्या कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। ये चीज आप याद रखोगे। अब राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 लोगों को मनोनीत करते हैं जो अलग-अलग क्षेत्र से होते हैं, कोई साहित्य, कला और संस्कृति, इन क्षेत्रों से, मतलब हर साइंस, टेक्नोलॉजी, हर क्षेत्र से ही सदस्य होते हैं 12। राजनीतिक शक्तियां इनकी क्या होती है कि दूसरे देशों के साथ कोई भी अगर समझौता, एमओयू यानी कि संधि, संधि साइन होती है ना, सिग्नेचर उस पे, सॉरी, राष्ट्रपति के नाम के बिना, ठीक है, वो नहीं की जा सकती है। राष्ट्रपति विदोष, विदेशों के लिए भारतीय राजदूतों की नियुक्ति करते हैं और जो बाहर से आपके एम्बेसडर वगैरह आते हैं उनका अनुमोदन करते हैं। उसके बाद राष्ट्रपति के अधिकार और शक्तियां क्या-क्या होती है, इनकी सैन्य शक्तियां कि भाई हमारे जो तीनों सेनाएं हैं उनके जो प्रमुख होते हैं वो कौन होंगे, राष्ट्रपति, उनके नीचे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन दिमाग में आ रहा था, अभी पूछूंगी, आने दो थोड़ा। उसके बाद होंगे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और आ गया तो ये बताइए कि हम, हमें नए सीडीएस कौन मिले हैं, ठीक है, कौन मिले हैं उनका नाम बताइए। थल सेना, वायुसेना और जल सेना, इन तीनों को जो एक साथ बांध के रखेंगे सीडीएस, उनके ऊपर रिपोर्ट किसको करेंगे, रक्षा मंत्री। रक्षा मंत्री के ऊपर तीनों सेनाओं का, इन सब के प्रमुख कौन होंगे, हमारे भारत के प्रमुख कौन होंगे, राष्ट्रपति, ठीक है भाई। उसके बाद क्षमा दान की शक्तियां, ठीक है, पार्डन, कोई भी बड़ा अपराधी होता है वो सारे जद्दोजहद लगा के सुप्रीम कोर्ट ने आपके पुनर्वाचन पुनर्विचार याचिका भी डाल देता है, ठीक है। कई बार देर मेरे हिंदी वर्ड्स थोड़े हो जाते हैं, ओके, पुनर्विचार याचिका भी डाल देता है वो, उसके बाद भी उसको फांसी या फिर उम्र कैद उसकी नहीं हटती। उसके बाद डियर वो जाता है राष्ट्रपति के बाद, आखिरी रास्ता होता है राष्ट्रपति कि राष्ट्रपति साहब मुझे क्षमा कर दो, मेरे से गलती हो गई, ठीक है, मेरी बुद्धि भ्रष्ट हो गई थी। अगर राष्ट्रपति चाहे उसके आ, क्राइम को देखकर उसको वो क्या कर सकते हैं, माफ भी कर सकते हैं, और वो ये भी कह सकते हैं कि नहीं भाई तूने बहुत बड़ा क्राइम किया है, तुझे तो मैं माफ नहीं करूंगा, तू तो मरेगा, ठीक है, तू फांसी चढ़ेगा। तो ये उनका अधिकार होता है, वो क्षमा भी कर सकते हैं और उसको आ, मतलब जो उसकी सजा है उसको बरकरार भी रख सकते हैं। और ये प्रावधान आपका है अनुच्छेद 72। अनुच्छेद 72 में लिखा हुआ है कि कोई भी बड़ा अपराधी या फिर अगर क्षमादान मांगने जाता है तो उनको वो क्षमा करने का अधिकार है, बशर्ते कि वो उनका पूरा निजी क्या होगा, फैसला होगा। विशेष शक्तियां, राष्ट्रपति को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, अपने आप में एक क्वेश्चन है, ठीक है। राष्ट्रपति पर जब तक वो अपने पद पर है उन पर कोई क्रिमिनल केस नहीं लगाया जा सकता। और आपातकालीन शक्ति आप सबको पता है, आपातकाल की घोषणा ही कौन करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं। राष्ट्रीय आपातकाल तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन राज्यों में तीन सौ छप्पन और वित्तीय आपातकाल जो कि अभी तक नहीं लगा है और भगवान हमारे देश को तरक्की दे तीन सौ साठ पे। तो ये राष्ट्रपति की कुछ डियर शक्तियां थी आपके पास। अब देख लो कुछ क्वेश्चन। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और ऐसे राष्ट्रपति जो दो बार राष्ट्रपति बने हैं लगातार, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एकमात्र, अच्छा यही लिखा हुआ है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा सिंह पाटिल, निर्विरोध, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है भाई, इसको इंपॉर्टेंट लगा लो, बहुत पूछा जाता है। निर्विरोध जीतने वाले पहले राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी, पहले मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन, राष्ट्रपति जिनकी मृत्यु कार्यकाल के दौरान हुई जाकिर हुसैन और आपके फखरुद्दीन अली अहमद। ये चीज भी डियर आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर राष्ट्रपति से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जितने भी आर्टिकल्स बनते हैं, वो सारे मैंने आपको बता दिया। आई होप क्लास आपको अच्छी लगी होगी, ये तो मुझे उम्मीद है, ठीक है। और अब डियर आपके लिए सरप्राइज, 9 अक्टूबर को रात को 9 बजे सारे के सारे ऐसे तन के खड़े रहना या बैठे रहना वो आपके ऊपर है, लेकिन डियर नया चैनल आ रहा है उसको जरूर देखना। तो 9 बजे जो सरप्राइज होने वाला है वो हमारे लिए भी सरप्राइज है, वरना मैं बता देती आपको, ठीक है, कुछ नहीं छुपा। तो आप इसको जरूर देखेंगे। और उसके अलावा डियर इस क्लास की पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, पीडीएफ बहुत खूबसूरत है डियर, एकदम समझ में आने वाली है। आप ऐप को डाउनलोड करना, वहां पर यूट्यूब पीडीएफ सेक्शन है, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। जब आप ऐप को डाउनलोड करोगे तो जैसे डियर ये अच्छा सा त्योहारों का सीन, मतलब मेरा फेवरेट दिवाली है डियर, बाकी सब उससे नीचे। तो जिस तरह से दिवाली खुशियों का त्योहार आ रहा है, उसी तरह ऐप पे डियर बहुत सारी खुशियां आपके लिए आ रही है, बहुत सारे डिस्काउंटेड वहां पे है। तो एक बार ऐप पे जाके देखो, कोर्सेज को अवेल करके देखो, आपको बहुत मजा आने वाला है। तो टेक केयर, जय हिंद। और जैसे आपने राष्ट्रपति को किया बिल्कुल ऐसे ही, इससे तो आदि में हो जाएंगे, क्योंकि उपराष्ट्रपति जो है वो थोड़े से उनके कम शक्तियां है उनके पास। तो हम अगली वीडियो में भी उसको जरूर देखना, उपराष्ट्रपति के बारे में है, उनसे जुड़े हर एक आर्टिकल के बारे में आपको बताऊंगी थोड़े विस्तार से। तो जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए और अपनों को भी खुश रखिए।